नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel में। दोस्तों, मैं आप लोग को एनसीईआरटी बुक क्लास ट्वेल्थ जीव विज्ञान चैप्टर ग्यारह जैव प्रौद्योगिकी सिद्धांत व प्रक्रम पर प्रश्न उत्तर मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। प्रश्न नंबर एक, क्या आप दस पुनर्योगज प्रोटीन के बारे में बता सकते हैं जो चिकित्सकीय व्यवहार में काम में लाए जाते हैं? पता लगाइए कि वह चिकित्सकीय औषधि के रूप में कहाँ प्रयोग किए जाते हैं। इंटरनेट की सहायता लें। उत्तर, क्रमशः पुनर्योगज प्रोटीन चिकित्सकीय व्यवहार। नंबर एक, इंसुलिन डायबिटीज मेलिटस के उपचार के लिए। नंबर दो, ह्यूमन वृद्धि हार्मोन नाटेपन के उपचार के लिए। नंबर तीन, इंटरफेरॉन वायरस जनित रोग, कैंसर तथा एड्स के उपचार के लिए। नंबर चार, स्ट्रेप्टोकाइनेज थ्रोम्बोसिस के उपचार के लिए। नंबर पाँच, ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर्स सेप्सिस तथा कैंसर के उपचार के लिए। नंबर छः, इंटरल्यूकिन्स विभिन्न प्रकार के कैंसर के उपचार के लिए। नंबर सात, हेपेटाइटिस बी सतह एंटीजेन हेपेटाइटिस बी के विरुद्ध टीका। नंबर आठ, granulocyte colony stimulating factors cancer एवं एड्स के उपचार के लिए तथा बोन मैरो प्रतिस्थापन के लिए। नंबर नौ, ग्रैनुलोसाइट मैक्रोफेज कॉलोनी कैंसर एवं एड्स के उपचार के लिए। नंबर दस, बोविन वृद्धि हार्मोन्स दुग्ध उत्पादन बढ़ाने के लिए। प्रश्न नंबर दो, एक संचित्र चार्ट आरेखित निरूपण के साथ बताइए कि बताइए जो प्रतिबंधन एंजाइम को जिस क्रियाधार डीएनए पर यह कार्य करता है उसे उन स्थलों को जहां यह डीएनए को काटता है वह इससे उत्पन्न उत्पाद को दर्शाता है। उत्तर, स्ट्रक्चर आप देख लीजिए, स्ट्रक्चर आप देख लीजिए।
स्ट्रक्चर आप देख लीजिए। चित्र प्रतिबंधन एंजाइम्स इको आर वन की क्रिया का पुनः योगज के निर्माण के चरण। प्रश्न नंबर तीन, कक्षा ग्यारहवीं में जो आप पढ़ चुके हैं उनके आधार पर क्या आप बता सकते हैं कि आणविक आकार के आधार एवं एंजाइम्स बड़े हैं या डीएनए? आप इसके बारे में कैसा, कैसे पता लगाएंगे या एंजाइम्स विकर पर टिप्पणी लिखिए। उत्तर, एंजाइम्स प्रोटीन्स होते हैं। प्रोटीन्स अणु अत्यधिक जटिल संरचना वाले वेदाणु होते हैं। इसका निर्माण एमिनो अम्लों से होता है। प्राकृतिक में लगभग 300 प्रकार के एमिनो अम्ल पाए जाते हैं, किंतु इनमें से केवल 20 एमिनो अम्ल की जंतु एवं पादप कोशिकाओं में पाए जाते हैं। एमिनो अम्ल श्रृंखलाबद्ध होकर परस्पर पेंटाइड बंध द्वारा जुड़े रहते हैं। प्रत्येक प्रोटीन अणु की पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला में एमिनो अम्लों का क्रम विशिष्ट प्रकार का होता है। प्रोटीन्स का आणविक भार बहुत अधिक होता है। विभिन्न एमिनो अम्ल से बनाने वाली प्रोटीन विभिन्न प्रकार की होती है। हमारे शरीर में लगभग पचास हजार प्रकार की प्रोटीन्स पाई जाती है। डीएनए के जैविक वृद्धाणु जटिल संरचना वाले होते हैं। यह प्रोटीन्स एंजाइम्स से भी बड़े जैविक गुरु अणु होते हैं। इनका अणुभार दस के घाते छः से दस के घाते नौ डाल्टन तक होता है। डीएनए अणु पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला से बना होता है। डीएनए एक से कम अणुभार वाले एमआरएनए, टीआरएनए तथा आरएनए का निर्माण होता है। आरएनए प्रोटीन संश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। आरएनए संश्लेषण हेतु डीएनए अणु विभिन्न स्थान पर द्विगुणित होकर छोटी छोटी अनुपूरक श्रृंखलाएं अर्थात राइबोन्यूक्लियोटाइड अम्ल का एक छोटा अणु बनाती है। इन्हें प्रवेशक कहते हैं। आरएनए प्रवेशकों के संश्लेषण का उत्प्रेरण आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम्स करता है। आरएनए अणु प्रोटीन संश्लेषण के काम आते हैं। इससे स्पष्ट होता है कि डीएनए अणु प्रोटीन एंजाइम्स से भी बड़े अणु होते हैं। प्रश्न नंबर चार, मानव की एक कोशिका में डीएनए की मोलर सांद्रता क्या होगी? अपने अध्यापक से परामर्श लीजिए। उत्तर, मानव में डीएनए तीन एम प्रति कोशिका होती है, अर्थात मानव की एक कोशिका में डीएनए की मोलर सांद्रता तीन होगी। प्रश्न नंबर पाँच, क्या सुकेंद्र की कोशिकाओं में प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियर न्यूक्लिएज मिलते हैं? अपना सही, अपना उत्तर सही सिद्ध कीजिए। उत्तर, हाँ, सुकेंद्र की कोशिकाओं में प्रतिबंधन मिलते हैं। प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज डीएनए अनुक्रम की लंबाई के निरीक्षण के बाद कार्य करता है। जब यह अपना विशिष्ट पहचान अनुक्रम पा जाता है, तब डीएनए से जुड़ता है तथा द्विकुंडलिनी की दोनों लड़ियों को शर्करा फॉस्फेट आधार स्तंभों में विशिष्ट केंद्रों पर काटता है। प्रत्येक प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज डीएनए में विशिष्ट पेसिडोमिक न्यूक्लियोटाइड अनुक्रमों को पहचानता है। प्रश्न नंबर छः, अच्छी हवा व मिश्रण विशेषता के अतिरिक्त कौन सी अन्य कंपन प्लास्क सुविधाएँ हैं? उत्तर, कंपन प्लास्क द्वितीयक चुनाव के समय किण्वन में लिए परंपरागत विधि है, इसलिए दंड विलोडक होज बायोरिएक्टर्स द्वारा उत्पादों को अधिक आयतन तक संवर्धित किया जा सकता है। यह मात्रा 100 लीटर से 1000 लीटर तक हो सकती है। वांछित उत्पादन पाने के लिए जीव प्रतिकारक अनुकूलतम परिस्थितियाँ जैसे तापमान, पीएच, क्रियाधार, विटामिन, लवण, ऑक्सीजन आदि उपलब्ध कराता है। इन बायोरिएक्टर में अच्छी हवा व मिश्रण की विशेषता के अतिरिक्त यह कम खर्चीला है तथा इसमें ऑक्सीजन स्थानांतरण की दर बहुत अधिक होती है। प्रश्न नंबर सात, शिक्षक से परामर्श कर पाँच पैलिंड्रोमिक अनुप्रयोग करें और तथा क्षारक युग्म नियमों का पालन करते हुए पैलिंड्रोमिक अनुक्रम बनाने के उदाहरण का पता लगाइए। उत्तर, G A A T T C C T T A A G G G A T C C C C T A G G A A G C T A T T T C G A A C T G C A G G A C G T C T A C G T A A T G C A T. Sample देख लीजिए। प्रश्न नंबर आठ, अर्धसूत्री विभाजन को ध्यान में रखते हुए क्या बता सकते हैं कि पुनर्योगज डीएनए किस अवस्था में बनते हैं? उत्तर, अर्धसूत्री विभाजन के गुणसूत्रों की संख्या घटकर आधी रह जाती है। प्रथम अर्धसूत्री विभाजन में प्रत्येक जोड़ी के समजात गुणसूत्रों के मध्य एक या अनेक खड़ों की अदला बदली अथवा पारम पारगमन होता है। प्रथम अर्धसूत्री विभाजन की प्रथम पूर्वावस्था की उपावस्था जाइगोटीन में समजात गुणसूत्र जोड़े बनाते हैं। इस प्रक्रिया को सूत्रयुग्मन कहते हैं। पैकीटीन उपावस्था में सूत्रयुग्मक सम्मिश्र में एक या अधिक स्थानों पर गोल सूक्ष्म गुड़िया दिखाई देने लगती है। इन्हें पुनः संयोजन गुड़िया कहते हैं। समजात गुणसूत्रों के परस्पर गुणों क्रोमो क्रोमेटिड्स के मध्य एक या अधिक खंडों की पारंपरिक अदला बदली को परंपरागत कहते हैं। इससे समजात पुनः संयोजित डीएनए बन जाता है। पुनः संयोजन गुड़िया उन स्थानों पर बनती हैं जहां पर पारंपर पारंगमन हेतु क्रोमेटिड्स के टुकड़े टूटकर पुनः जुड़ते हैं। प्रश्न नंबर नौ, क्या आप बता सकते हैं कि प्रतिवेदक रिपोर्टर एंजाइम्स को वर्ण योग्य चिन्ह की उपस्थिति में बाहरी डीएनए को परपोषी कोशिकाओं में स्थानांतरण के लिए मॉनिटर करने के लिए किस प्रकार उपयोग में लाया जा सकता है? उत्तर, प्रतिकृतियम की उत्पत्ति व अनुक्रम में अनुक्रम है जहाँ से प्रतिकृतीय की शुरुआत होती है और जब किसी डीएनए का कोई खंड इस अनुक्रम से जुड़ा जाता है तब परपोषी कोशिकाओं के अंदर प्रतिकृति कर सकता है। यह अनुक्रम जोड़े गए डीएनए के प्रतिरूपों की संख्या के नियंत्रण के लिए भी उत्तरदायी है। ओआरआई के साथ संवाहक को वर्ण योग्य चिन्ह की आवश्यकता भी होती है जो रूपांतरणों की पहचान एवं उन्हें समाप्त करने में सहायक हो और रूपांतरणों की चयनात्मक वृद्धि को होने दे। रूपांतरण एक प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत डीएनए के एक खंड को परपोषी जीवाणु में प्रवेश कराते हैं। प्रश्न नंबर दस, निम्नलिखित का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। नंबर एक, प्रतिकृतियम का उद्भव। नंबर दो, बायोरिएक्टर। नंबर तीन, अनुप्रवाह संसाधन। उत्तर नंबर एक, प्रतिकृतियम का उद्भव यह वह अनुक्रम है जहाँ से प्रतिकृतियम की शुरुआत होती है, जहाँ बाहरी डीएनए का कोई खंड इस अनुक्रम से जुड़ा जुड़ जाता है, वह प्रतिकृति कर सकता है। एक प्रोकैरियोटिक डीएनए में सामान्यतः एक प्रतिकृतियम स्थल होता है, जबकि यूकेरियोटिक डीएनए में एक से अधिक प्रतिकृतियम स्थल होती है। नंबर दो, बायोरिएक्टर। बायोरिएक्टर एक बर्तन के समान है जिसमें सूक्ष्मजीवों, पौधे, जंतुओं एवं मानव कोशिकाओं का उपयोग करते हुए कच्चे माल को जैव रूप से विशिष्ट उत्पादों एंजाइम्स आदि में परिवर्तित किया जाता है। वांछित उत्पाद पाने के लिए जीव प्रतिकारक अनुकूलतम परिस्थितियाँ जैसे तापमान, पीएच, क्रियाधार, विटामिन, लवण, ऑक्सीजन आदि उपलब्ध कराता है। सामान्यतः सर्वाधिक उपयोग में लाया जाने वाला बायोरिएक्टर विडोलन स्टीयरिंग प्रकार का है। विडोलिंग हैच रिएक्टर सामान्यतः बेलनाकार होते हैं या इनसे घुमावदार आधार होता है, जिससे रिएक्टर के अंदर की सामग्री को मिश्रण में सहायता मिलती है। विडोलक प्रतिकारक के अंदर की सामग्री को मिश्रित करते, करने के साथ साथ प्रतिकारक में सभी जगह ऑक्सीजन की उपलब्धता भी कर, कराते हैं। प्रत्येक जीव प्रतिकारक रिएक्टर में एक प्रक्षोभक यंत्र होता है। इसके अतिरिक्त उनमें ऑक्सीजन प्रदाय यंत्र, झाग नियंत्रण यंत्र, तापक्रम नियंत्रण यंत्र, पीएच होता है। प्रतिक्रिया नियंत्रण तंत्र तथा प्रतिचयन द्वारा होता है, जिससे समय समय पर सर्वदित उत्पाद की थोड़ी मात्रा निकाली जा सकती है। नंबर तीन, अनुप्रवाह संसाधन। जैव प्रौद्योगिकी द्वारा तैयार उत्पाद को बाजार में भेजने से पूर्व उसे कई प्रक्रमों से गुजारा जाता है। इस प्रक्रमों में पृथक्करण एवं शोधन सम्मिलित है और इसे सामूहिक रूप से अनुप्रवाह संसाधन कहते हैं। उत्पाद को उचित परीक्षक के साथ समरूपित किया जाता है। औषधि के मामले में ऐसे समरूपण को चिकित्सकीय परीक्षण से गुजर, गुजारते हैं। प्रत्येक उत्पाद के लिए सुनिश्चित गुणवत्ता नियंत्रण परीक्षण की भी आवश्यकता होती है। अनुप्रवाह संसाधन एवं गुणवत्ता नियंत्रण परीक्षण अलग अलग उत्पाद के लिए भिन्न भिन्न होता है। प्रश्न नंबर ग्यारह, संक्षेप में बताइए। नंबर एक, क पीसीआर, ख प्रतिबंधन एंजाइम्स और डीएनए, ग काइटिनेज। उत्तर क पीसीआर। पीसीआर का अर्थ पॉलीमरेज चैन रिएक्शन, पॉलीमरेज श्रृंखला अभिक्रिया है। इस विधि द्वारा कम समय में जिनकी कई प्रतिक्रियाओं का संश्लेषण किया जाता है। इस कार्य के लिए एक विशेष उपकरण थर्मल साइकिल का उपयोग किया जाता है। पीसीआर चक्र के मुख्य रूप से तीन चरण होते हैं। नंबर एक, निष्क्रियकरण। नंबर दो, तापानुशीलता तथा नंबर तीन, विस्तार। निष्क्रियकरण में डीएनए को बानवे डिग्री सेल्सियस पर एक मिनट तक थर्मल साइक्लस में गर्म किया जाता है, जिससे उनके दोनों स्ट्रैंड अलग हो जाते हैं। तापानुशीलता से में अभिक्रिया मिश्रण के तापक्रम को घटाया जाता है। यह सामान्यतः 48 डिग्री सेल्सियस रहता है। इसे इस तापक्रम पर भी एक मिनट के लिए रखा जाता है। इसके बाद विस्तार किया जाता है, जो 27 डिग्री सेल्सियस पर एक मिनट के लिए होता है। इस चक्र को चौंतीस से सैंतीस बार दोहराया जाता है। इस प्रक्रम द्वारा डीएनए खंड को एक अरब गुणा तक प्रवर्धित किया जा सकता है। पॉलीमरेज श्रृंखला अभिक्रिया में डीएनए खंड के अतिरिक्त उपक्रमों को enzyme Taq DNA polymerase, magnesium chloride, dimethyl sulphoxide की आवश्यकता पड़ती है। उपक्रमकों पाई प्राइमर्स को दो समुच्चयों की आवश्यकता पड़ती है। एक पाँच से तीन की ओर जाने के लिए तथा तीन, एक तीन व पाँच की ओर जाने के लिए। प्राइमर्स छोटे रासायनिक संश्लेषित अल्प न्यूक्लियोटाइड है जो डीएनए क्षेत्र के पूरक होते हैं। पीसीआर के उपयोग इस प्रकार हैं। नंबर एक, रोगाणुओं की पहचान में। नंबर दो, विशिष्ट उत्परिवर्तन को पहचानने में। नंबर तीन, डीएनए फिंगरप्रिंट में। नंबर चार, पादप रोगाणुओं का पता लगाने में। नंबर पाँच, विलुप्त जीवों तथा मनुष्यों के मणि अवशेष के डीएनए खंड के क्लोनिंग में। ख, प्रतिबंधन एंजाइम्स और डीएनए प्रतिबंधन एंजाइम्स को आणविक कैंची कहा जाता है। वह एंजाइम्स जो डीएनए को काटता है प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियेज कहलाता है। अभी तक 900 से अधिक प्रतिबंधन एंजाइम्सों की खोज हो चुकी है। यह जीवाणुओं के 230 से अधिक प्रभेदों से अलग किए गए हैं। इनमें से प्रत्येक प्रतिबंधन एंजाइम्स विभिन्न अनुक्रमकों को पहचानते हैं। प्रतिबंधन एंजाइम्स डबल स्ट्रैंडेड डीएनए को खंडित करता है। यह एंजाइम्स डीएनए को एक विशेष स्थल पर काटता है, जैसे enzyme C E E C O R I plasmid अनुक्रम G A A T C T C को जी को जी और ए के मध्य काटता है। प्रतिबंधन एंजाइम्स के नामांकन में परंपरा अनुसार नाम का पहला शब्द वंश एवं दूसरा और तीसरा शब्द प्रकेंद्रकीय कोशिकाओं की जाति से किया जाति से लिया गया है, जिससे यह पृथक किए गए थे। जैसे C E C O R I को ईस्वी कोलाई आर वाई तेरह से प्राप्त किया गया है। ई सी ओ आर आई में वर्ण आर आर वाई प्रभेद से लिया गया है। ग। काइटिनेज इस एंजाइम्स का उपयोग कवक कोशिका को तोड़ने के लिए किया जाता है, जिससे डीएनए के साथ भेद अणु जैसे आरएनए, प्रोटीन, वसा एवं पॉलीसेकेराइड बाहर निकलते हैं। प्रश्न नंबर बारह, अपने अध्यापक से चर्चा करके पता लगाइए कि निम्नलिखित के बीच कैसे भेद करेंगे। क प्लाज्मिड डीएनए तथा गुणसूत्रीय डीएनए, ख आरएनए तथा डीएनए, ग एक्सोन्यूक्लिएज तथा एंडोन्यूक्लिएज। उत्तर क प्लाज्मिड डीएनए तथा गुणसूत्रीय डीएनए में अंतर। प्लाज्मिड डीएनए, गुणसूत्रीय डीएनए। नंबर एक, प्लाज्मिड गोलाकार वाह डीएनए होता है जो स्वतंत्र प्रतिकृति करता है तथा प्राकृतिक रूप से यह बैक्टीरिया यीस्ट में पाए जाते हैं। नंबर दो, सामान्य वृद्धि एवं विभाजन के लिए यह आवश्यक नहीं है। नंबर तीन, इनमें कोशिका के कुछ अणु कुछ गुणों की सूचना निहित रहती है। गुणसूत्रीय डीएनए अभिज्ञात स्थल सहित अनुक्रम। गुणसूत्रीय डीएनए सभी जीवों के गुणसूत्रों में उपस्थित रहते हैं। वृद्धि तथा विभाजन के लिए यह आवश्यक है। इनमें सभी गुणों की सूचना निहित रहती है। ख आरएनए तथा डीएनए में अंतर। आरएनए डीएनए। नंबर एक, यह कोशिका द्रव्य एक केंद्रिका में पाया जाता है। डीएनए यह मुख्यतः केंद्रक के क्रोमोसोम में पाया जाता है। इसके अतिरिक्त यह कोशिका द्रव्य में स्थित माइटोकॉन्ड्रिया तथा लवक में भी पाया जाता है। नंबर दो, इसमें राइबोस शर्करा होती है। नंबर तीन, इसमें थाइमीन के स्थान पर यूरेसिल बेस होता है। नंबर चार, यह कभी-कभी आनुवंशिक सूचनाएं देता है। यह मुख्यतः प्रोटीन संश्लेषण करता है। नंबर पाँच, इसका आकार इकहरी कुंडलिनी जैसा होता है। नंबर दो, इसमें डीऑक्सी राइबोस शर्करा होता है। नंबर तीन, इसमें थाइमीन बेस पाया जाता है। नंबर चार, यह सदैव आनुवंशिक सूचनाएं देता है। नंबर पाँच, इसका आकार दोहरी कुंडलिनी जैसा होता है। ग एक्सोन्यूक्लिएज तथा एंडोन्यूक्लिएज में अंतर। एक्सोन्यूक्लिएज एंडोन्यूक्लिएज। नंबर एक, एक्सोन्यूक्लिएज डीएनए के सिरे से न्यूक्लियोटाइड खंडों को अलग करते हैं। एंडोन्यूक्लियस एंडोन्यूक्लिएज डीएनए के भीतर विशिष्ट स्थलों पर काटते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फॉर वाचिंग.